हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपका बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम 14 और 21 मार्च को पूर्ण रूप से संपन्न हो चुका है और आप में से बहुत सारे कैंडिडेट का यह सवाल था कि सर मेरे इतने नंबर हैं तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा और क्या मैं फिजिकल की तैयारी शुरू करूँ या नहीं करूँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि आपका कितना नंबर बन रहा है तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। और अगर आपका कम नंबर है तो भी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे कि आपको आइडिया लग सके कि बिहार पुलिस कांस्टेबल का संभावित कट ऑफ कितना जाता है, यानी कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रह सकता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम सारा कुछ इन्फॉर्मेशन कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो की सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली एजुकेशनल इन्फॉर्मेशनल वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं कि आपका बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम किस प्रकार से इसका आयोजन किया गया था। तो सबसे पहले हम इस पर डिस्कशन करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परीक्षा शांतिपूर्ण एवं कदाचार मुक्त था, यानी कि सिपाही भर्ती परीक्षा में, यानी कि सिपाही भर्ती परीक्षा में नकल करते चौंसठ अभ्यर्थी गिरफ्तार। यानी कि यहाँ पर जो आपका एग्जाम 21 मार्च को हुआ था, इसमें लगभग में चौंसठ लड़के यानी कि चौंसठ कैंडिडेट ऐसे थे जो गिरफ्तार हुए थे नकल करते हुए, जिनमें से कोई चीट पर्चे के साथ या कोई ब्लूटूथ के साथ या कोई कॉपी लेकर के ही घर को फरार था। तो ऐसे बहुत सारे केस देखने को मिला था। और फ्रेंड्स, जैसा कि आपका जो एग्ज़ाम ते यहाँ पर आपका चौदह मार्च को हुआ था, उसमें ज़्यादा धांधली देखने को नहीं मिला था, लेकिन थोड़ा बहुत धांधली देखने को मिला था। यानी कि चौदह मार्च का एक न्यूज़ था कि पचपन लोगों को गिरफ्तार किया गया था। तो फ्रेंड्स, ऐसे में अगर आप सोच सकते हैं कि अगर पचपन लोगों को यहाँ पर चौदह मार्च में गिरफ्तार किया गया था और यह न्यूज़ यानी कि यहाँ पर चौंसठ लोगों को इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया गया था, यानी कि 21 मार्च वाले एग्जाम में चौंसठ लोगों को गिरफ्तार किया गया था। और जो आपका 21 मार्च को एग्जाम हुआ था, इसमें बहुत सारे कैंडिडेट का यह कहना था, यानी कि और बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर लगभग में एग्जाम के समय ही वीडियो इसका वायरल हो गया था, यानी कि इसका आंसर की डायरेक्ट ही वायरल हो गया था। तो ऐसे में लगभग में आप कह सकते हैं कि 40 से 50 नंबर, यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट का यह कहना था कि जो आपका एग्ज़ाम 21 मार्च को हुआ है, इसमें हॉल हॉल में यानी कि एग्जामिनेशन हॉल में बैठने से लगभग में 30 मिनट पहले या 40 मिनट पहले सोशल मीडिया जैसे कि व्हाट्सअप या किसी अन्य सोशल साइट पर पहले ही आंसर की वायरल हो गया था और बहुत सारे कैंडिडेट यह कह रहे थे कि किसी को 40 या किसी को 50 क्वेश्चन के आंसर मिल गए थे। तो इस हिसाब से अगर यहाँ पर देखा जाए तो आपका कट ऑफ ज़्यादा जाने का संभावना तो है, लेकिन आप एक चीज़ देख सकते हैं कि अगर मान लीजिए कि कोई भी कैंडिडेट 40 नंबर का अगर यहाँ पर धांधली करके यानी कि सोशल मीडिया या किसी अन्य कारण से वह आंसर प्राप्त कर लेता है तो ज़रूरी नहीं है कि वह एग्ज़ाम में यानी कि अलग जो 40 नंबर होंगे, यानी कि 40 नंबर लाने पे उसका 80 नंबर हो जाएगा, तो ज़रूरी नहीं है कि वो 40 नंबर जानता ही हो। तो इसलिए यहाँ पर कट ऑफ जो है वह थोड़ा सा कम जाने का संभावना है। तो फ्रेंड्स, और आपको पता ही होगा यानी कि यहाँ पर आपने न्यूज़ भी पढ़ा होगा कि यहाँ पर धांधली बहुत ही ज़ोरों शोरों से हुआ था। और फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ आपको यह ध्यान रखना है कि इसके एग्जाम में यानी कि बिहार पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में, जैसे कि मान लीजिए आपका जो एग्जाम हुआ था चौदह मार्च में फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में हुआ था, तो ज़रूरी नहीं है कि आपका यहाँ पर सभी शिफ्टों से इक्वल कैंडिडेट को उठाए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। यह ऐसा हो सकता है कि चौदह वाले में जिसमें बहुत ज़्यादा धांधली हो गया उसी से ही उठा ले, या ऐसा भी हो सकता है कि 21 मार्च वाला जो आपका एग्जाम हुआ है इसमें से फर्स्ट शिफ्ट में सबसे ज़्यादा धांधली हुआ था तो यहाँ से भी कैंडिडेट को उठा सकता है। तो इसलिए यहाँ पर किसी भी शिफ्ट से यहाँ पर उठाया जा सकता है। सिर्फ यहाँ पर मतलब है कि आपका कट ऑफ जो है वह ज़्यादा यानी कि मेरिट है या नंबर मार्क जो है आपका वह ज़्यादा आना चाहिए, बस यहाँ पर यही मैटर करता है, बाकी आपका शिफ्ट वाइज कोई मैटर नहीं करता है। तो फ्रेंड्स, इस हिसाब से हम देखते हैं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं तो आपको आगे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका नंबर अच्छा होते हुए भी वह फिजिकल की तैयारी नहीं शुरू शुरू कर रहे हैं, यानी कि वह नहीं कर रहे हैं। और बार बार यही क्वेश्चन आ रहा है कि सर मेरे इतने नंबर है तो क्या मैं फिजिकल की तैयारी शुरू करूँ या नहीं करूँ। तो ऐसा बहुत सारे कैंडिडेट सवाल कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसलिए यहाँ पर यानी कि यहाँ पर हम देखते हैं तो अगर फ्रेंड्स अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह 72 से प्लस में रहने का संभावना है। यानी कि और बहुत सारे कैंडिडेट का यह कहना है कि सर मेरे 80 नंबर से कम है तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं होगा, क्योंकि उनका यह मानना है कि यहाँ पर जो धांधली हुआ है तो धांधली के रीज़न की वजह से यानी कि धांधली की वजह से 80 प्लस में ही मेरिट जाएगा। लेकिन ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपका 80 से ऊपर ही मेरिट जाए, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरी नहीं है, नकल के लिए भी अकल होना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर भले ही धांधली हुआ है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं आपका मार्क जाएगा। अगर आपका 70 नंबर से प्लस बन रहा है और अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको आगे फिजिकल की तैयारी शुरू ही कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपका सिलेक्शन होने का पूरा हुआ पूरा चांस है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं कि मेल का यानी कि मेल कैंडिडेट में अगर आप ई डब्ल्यू एस वर्ग से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह कितना जा सकता है। और हम मेल का यहाँ पर कट ऑफ देखने से पहले फीमेल का देखेंगे, यानी कि फीमेल का संभावित कट ऑफ देखेंगे। तो फ्रेंड्स ई डब्ल्यू एस का छाछठ से प्लस में आने पर, यानी कि अगर आपका सिक्सटी सिक्स से प्लस में है तो आपका सेफ स्कोर माना जाएगा और आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपका बी सी फर्स्ट में है, यानी कि बैकवर्ड क्लास फर्स्ट में है, तो आपको अगर आपका सिक्सटी से प्लस में है तो आपका पूरा चांस है कि आपका यहाँ पर Bihar police constable में यानी कि इसका यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आपका बी सी टू में है, यानी कि बैकवर्ड क्लास टू कैटेगरी में अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपका यहाँ पर as compare to B C first यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा नंबर जाता है, यानी कि पाँच नंबर का डिफरेंस देखने को मिला था पिछले साल। तो इस हिसाब से इस साल भी यहाँ पर पाँच या चार नंबर का डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो इसलिए अगर आपका सिक्सटी फाइव से प्लस में है और अगर आप बी सी टू से बिलोंग करते हैं, यानी कि बैकवर्ड क्लास टू कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। और इसका कट ऑफ सिक्सटी फाइव से सिक्सटी एट के बीच में वेरी करने का संभावना है। और फ्रेंड्स अगर आप शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आपका कट ऑफ फिफ्टी एट से प्लस में रहने का संभावना है और यह सिक्सटी वन के बीच में वेरी करना चाहिए, यानी कि इतना करने का संभावना है। और अगर आप शेड्यूल ट्राइब कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह फिफ्टी सिक्स से प्लस में रहने का संभावना है, यानी कि फिफ्टी सिक्स से प्लस में अगर आपका बन रहा है तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपका यहाँ पर पूरा का पूरा चांसेस है कि आपका सिलेक्शन हो जाए। और अब हम देखते हैं कि फीमेल कैटेगरी में यानी कि फीमेल वर्ग में कट ऑफ कितना जाता है। तो अगर आप फीमेल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर आपका जनरल कैटेगरी है तो आपका जो कट ऑफ है वह सिक्सटी टू से प्लस में रहने का संभावना है। और बहुत सारे यानी कि फीमेल वर्ग में कट ऑफ यहाँ पर कमेंट सेक्शन में कमेंट यह आया था कि सर मेरा 58 है तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, 60 है तो क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपका जो है 60 से प्लस में अगर आपका नंबर बन रहा है तो आपका पूरा चांस है, भले ही आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका यहाँ पर पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह 58 से 60 के बीच में वेरी करना चाहिए। और अगर आप बैकवर्ड क्लास फर्स्ट से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह 54 से 57 के बीच में रहने का संभावना है। और अगर आप बैकवर्ड क्लास टू से बिलोंग करते हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह 56 से 58 के बीच में वेरी करने का संभावना है। और यहाँ पर जो कट ऑफ है आपका दो नंबर प्लस में जाता है, यानी कि बी सी फर्स्ट से दो नंबर प्लस में यहाँ पर बी सी टू का जाता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि शेड्यूल कास्ट का कितना जा सकता है फीमेल वर्ग में कट ऑफ। तो फिर अगर आप फीमेल हैं और अगर आपका शेड्यूल कास्ट है तो आपका जो कट ऑफ है वो 49 से प्लस में रहने का संभावना है। और अगर आप 49 का यानी कि अगर आपका 49 से प्लस में बन रहा है तो आप निश्चित ही अपना फिजिकल की प्रिपरेशन करते रहें। और फ्रेंड्स अगर आप यानी कि अगर आप शेड्यूल ट्राइब कास्ट से बिलोंग करती हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह 48 से 50 के बीच में वेरी करने का संभावना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कट ऑफ जो है वह आपका यही रह सकता है। और यह यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट के पूछने के बाद से मैंने यहाँ पर यह कट ऑफ डिसाइड किया है। और फ्रेंड्स यह यानी कि यह अनुमानित कट ऑफ है आपका, और यहाँ पर कट ऑफ का कोई भी व्यक्ति अनुमान ही लगा सकता है, एग्जैक्ट कोई भी नहीं बता सकता है। तो फ्रेंड्स हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली एजुकेशनल इन्फॉर्मेशनल वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। Thanks for watching, wish you all the best, bye bye.